हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप ऑनलाइन पासपोर्ट कैसे अप्लाई करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपके पास जो भी ब्राउज़र है आप उसको ओपन कर लीजिए। तो हम यहाँ से क्रोम ओपन कर लेंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, टाइप करेंगे passport seva. ठीक है, यहाँ पे आप क्या करेंगे, सर्च कर लेंगे passport seva. तो सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको इस तरह यहाँ पे सबसे पहला ये passport seva का ये आ जाएगा लिंक, आप इसको क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे इस टाइप से पेज ओपन होगा, इसको पहले कट कर लेंगे। कट करने के बाद अब क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन करना होगा, हमें अपनी आईडी बनानी होगी। तो यहाँ से हम न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन करेंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, passport ऑफिस पे ही क्लिक रखेंगे। ठीक, देन इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पे passport ऑफिस, फिर यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेंगे आपके passport ऑफिस है कहाँ पे। तो मैं यहाँ पे लखनऊ अपने यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे जो भी आप नेम, जो भी आपका नेम है आप यहाँ पे नेम टाइप कर लीजिए। नेम के बाद अब यहाँ पे अगर आपका सर नेम भी है तो आप यहाँ पे नीचे सर नेम भी रख दीजिए, जो आपका लास्ट नेम। और इसके बाद आप डेट ऑफ बर्थ को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। डेट ऑफ बर्थ के सबसे पहले आप क्या करिए, ईयर को सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी ईयर है। ईयर के बाद यहाँ पे आप मंथ को सेलेक्ट करिए। मंथ के बाद यहाँ पे आप डेट को सेलेक्ट करके यहाँ पे ये आपका डेट ऑफ बर्थ हो जाएगा। और यहाँ पे एक ईमेल आईडी आप फिल कर दीजिए। और यहाँ पे एक आता है येस और नो करने के लिए कि ईमेल आईडी का सेम यहाँ पे आईडी बनाना चाहते हैं, लॉगिन आईडी, तो आप येस कर दीजिए, अदरवाइज नो पे रख के आप नया कोई एक आईडी लॉगिन के लिए बना लीजिए। तो एक हम यहाँ से आईडी बना लिए और इसकी चेक अवेलेबिलिटी हम यहाँ पे कर लेंगे और यहाँ पे अगर अवेलेबल रहेगा तो मिल जाएगा, नहीं तो आपको बताया गया कि अदर कोई आप चूज कर लीजिए आईडी। और यहाँ पे अब हम क्या करते हैं, पासवर्ड को यहाँ पे क्लिक कर देंगे, यानी फिल कर देंगे। तो ये हमने पासवर्ड फिल कर दिया और यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड है तो यहाँ से कंफर्म भी पासवर्ड वही सेम हम रिपीट कर देंगे। देन इसके बाद यहाँ पे आता है एक हिंट क्वेश्चन, आप भी कोई भी आप यहाँ से क्वेश्चन ले लीजिए। क्वेश्चन लेने के बाद क्या करेंगे, उसका हम आंसर दे देंगे। तो एक हमने यहाँ से एक क्वेश्चन चूज कर लिया। चूज करने के बाद नीचे यहाँ पे उसका क्या करेंगे, हम हिंट आंसर भी लिख देंगे, यानी टाइप कर देंगे। तो हमने उस क्वेश्चन का वहाँ पे आंसर और यहाँ पे एक कैप्चा दिया है, आप कैप्चा को यहाँ पे फिल कर लीजिए। जिस तरह है, कैपिटल है तो कैपिटल, स्मॉल है तो स्मॉल। तो सारी चीज़ों को रखने के बाद यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ये आपके पास एक कंफर्मेशन हो जाएगा और आपको बोलेगा भी। तो यहाँ पे ईमेल आईडी पे एक ईमेल आया होगा, तो उसको क्या करेंगे, हम एक्टिवेट करेंगे। तो ये इस लिंक पे क्लिक कर लेंगे। तो क्लिक करने के बाद यहीं पे हम उस आईडी को, यानी जो यूज़र आईडी हमने बनाया उस आईडी को क्लिक करके और सबमिट करेंगे।
तो सबमिट होने के बाद ये आईडी हमारी एक्टिवेट हो जाएगी। तो हमें ईमेल द्वारा ही उसको ओपन करके लॉगिन करना, फिर हम यहाँ से एक्टिवेट यहाँ पे सक्सेसफुली हो चुका है। आप क्लिक करके लॉगिन पे आ जाएंगे। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आप क्या करेंगे, लॉगिन आईडी यहाँ से फिर वही आईडी आप रिपीट करेंगे जो आपने बनाया है और कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू के बाद आपके सामने ये पासवर्ड आएगा, तो आप यहाँ से पासवर्ड को फिल कर दीजिए। तो पासवर्ड फिल कर लिया हमने। करने के बाद अब यहाँ पे आता है एक कैप्चा, कैप्चा को यहाँ से हम फिल कर देंगे। जो जैसे पिछली बार हमने कैप्चा फिल किया, यहाँ पे भी फिल करके अब फिर यहाँ से लॉगिन करेंगे। तो अब देखिए हमारा लॉगिन हो चुका है पेज और हमने आईडी भी बनाया। अब यहाँ से हम apply to fresh passport and reissues पे आप क्लिक करेंगे। तो सबसे पहले हम नीचे आएंगे, यहीं से हम क्लिक करके इसको ओपन कर लेंगे, अप्लाई फॉर फ्रेश, और यहाँ से click here to fill application form पे। तो यहाँ से क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आता है कि आपका स्टेट जो है, तो आप यहाँ से स्टेट को सेलेक्ट कर लेंगे। स्टेट के बाद यहाँ पे आता है डिस्ट्रिक्ट, तो हम यहाँ से डिस्ट्रिक्ट भी सिलेक्ट कर लिए हैं। फिर यहाँ पे आप क्या करोगे, सबसे पहले एप्लीकेबल फॉर फ्रेश पे रखेंगे, टाइप ऑफ एप्लीकेशन नॉर्मल और बुकलेट छत्तीस पे रख के ओके कर लेंगे। और फिर यहाँ पे आप क्या करेंगे, नेम यहाँ पे टाइप कर लेंगे, जो भी आपका नेम है। तो नेम यहाँ पे सही सही टाइप करेंगे, जो भी हमें जिस तरह हमारी आईडी पे है। तो हमने नेम को टाइप कर लिया और यहाँ पे जेंडर, फिर यहाँ पे पूछ क्या रहा है, have you ever in the no other कोई नेम है तो उसके लिए नो। और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ के लिए हम यहाँ से कर लेंगे। तो यहाँ से हमने अपने डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट कर लिया है। फिर देन इसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि योर प्लेस ऑफ, तो इसको नो रखिए। और यहाँ से जो भी आपकी सिटी है आप यहाँ पे टाइप कर लीजिए। तो प्लेस ऑफ बर्थ जो भी हमारा गांव या जो भी मोहल्ला है, सिटी है, तो आप यहाँ पे टाइप कर लेंगे। <clears throat> तो पूरा फुल नेम हमने टाइप कर लिया, गांव और पोस्ट दोनों को टाइप कर लिया है। अब यहाँ पे नीचे आते हैं, इस पर क्या करेंगे, सेलेक्ट कर लिए स्टेट को, फिर यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पे आप मैरिटल स्टेटस दे देंगे, अगर आप सिंगल हैं सिंगल, मैरिड हैं मैरिड, ठीक। तो और यहाँ पे फिर आता है कि citizen of India by of birth से ही है। और यहाँ पे अगर आपके पास पैन कार्ड अवेलेबल है तो आप पैन कार्ड भी फिल कर दीजिए। तो मेरे केस में पैन कार्ड मैं नहीं लगा रहा हूँ तो उसको मैंने छोड़ दिया है। और यहाँ पे क्या करेंगे, जो यहाँ पे एम्प्लॉय पूछ रहा था हमने क्या दे दिया, सिम सेल्फ एम्प्लॉयड यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। तो सेल्फ एम्प्लॉयड पे ही रखते हैं और यहाँ पे ये हम यस करेंगे, इसको नो कर लेंगे। इधर ये परमानेंट एड्रेस नो, ठीक है। और यहाँ पे यहाँ से टेंथ को हम पास सेलेक्ट कर लेंगे और देन इसके बाद यस पे रहेगा क्योंकि ये नॉन ए सी आर कैटेगरी के लिए है तो ये यस रहेगा क्योंकि हम टेंथ पास के अवेलेबल हैं, यानी अट्ठारह से ऊपर के हैं। और यहाँ पे आधार नंबर टाइप करने के बाद यहाँ पे हमने एग्री पे क्लिक किया और यहाँ से सेव पे क्लिक कर दिया है। सेव करने के बाद ये सारे डिटेल्स और रेफरेंस नंबर ये हमें देखो मिल गया है। तो इसको आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह ये मिलेगा। फिर चेक करने के बाद आप नेक्स्ट कर लीजिए, अगर आपकी सही लग रही सारी डिटेल्स आपने सही किया है आप यस करिए और इस बार हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप फैमिली डिटेल्स यहाँ पे पूछिएगा। सबसे पहले यहाँ पे फादर नेम आप फिल कर दीजिए, तो जो भी आपके गार्जियन है, और यहाँ पे उनका सन नेम अगर है तो फिर यहाँ पे अगर नहीं है तो आप मदर नेम को टाइप कर लीजिए और सन नेम, और अगर कोई अदर गिवन नेम है तो आप वहाँ पे रखिए। तो देन इसके बाद हम आ जाएंगे, क्या है पेरेंट एड्रेस नो है, परमानेंट प्रेजेंट एड्रेस नो रखेंगे और यहाँ से होम स्ट्रीट नेम और विलेज स्ट्रीट और विलेज का ग्राम, सब कुछ जो चीज़ें दी है आप सिंपल सही सही भर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने क्या रखा है कि मैंने यहाँ पे विलेज का नेम रख दिया है, उत्तर प्रदेश डिस्ट्रिक्ट भी जौनपुर रख दिया है। तो अब यहाँ पे पुलिस स्टेशन मैंने रख दिया, पिन कोड आप यहाँ पे टाइप कर लेंगे। देन इसके बाद आता है यहाँ पे मोबाइल नंबर आप फिल कर लीजिए, तो जो आपका मोबाइल नंबर है उसको भी आप सही से फिल कर देंगे और टेलीफोन नंबर को हम छोड़ देंगे। ईमेल आईडी यहाँ पे टाइप कर लेंगे। तो यहाँ पे ईमेल आईडी मेन है हमारा, ठीक है। तो इसी पे हमारा जो भी मेल वगैरह आएगा तो इसके हमने, और यहाँ से इसको क्या करेंगे परमानेंट एड्रेस अवेलेबल, तो इसको हमें नो रखेंगे। तो यहाँ से हमारा कोई और एड्रेस नहीं है तो इसलिए हमने नो पे टिक किया और यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। तो सेव भी कर सकते हो, डिटेल्स को सेव हो जाए। सेव करने के बाद यहाँ से अब हम दोबारा आके यहाँ से नेक्स्ट कर देते हैं। तो ये नेक्स्ट कर दिए फिर से और यहाँ से ओके कर लो। फिर यहाँ पे आता है इमरजेंसी कॉन्टैक्ट, तो यहाँ पे इमरजेंसी कॉन्टैक्ट में हमने एक दूसरा अपना घर का नंबर दे दिया और नेम ऑफ एड्रेस सब कुछ रख दिया, ईमेल आईडी भी इसमें दे दिया। तो जो स्टार वाली साइन दिया वो ज़रूरी आपको फिल करना है। जैसे वहाँ पे नेम और एड्रेस आप फिल करेंगे, मोबाइल नंबर और ये टेलीफोन नंबर, ईमेल आईडी आप छोड़ भी सकते हैं। तो यहाँ पे तीनों सारे ऑप्शन को आप नो नो करके रख के आगे आ जाएंगे। तो और यहाँ पे आपको प्रीव्यू दिखाएगा, जो भी आपने सारी डिटेल्स को भरा है, जैसे भी भरा है वो सारा आप प्रीव्यू यहाँ पे देख सकते हो। तो प्रीव्यू अगर आपको सही लगता है तो कर लीजिए, नहीं तो बैक आप यहाँ से जा सकते हो। पीछे जाके हम नेक्स्ट करते हैं, हमारी सब चीज़ें सही है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, एड्रेस प्रूफ देना होगा। यहाँ पे जो चीज़ें पूछा है कि जो डॉक्यूमेंट, सबसे पहले क्या पूछा, प्रूफ बर्थ ऑफ बर्थ के लिए हमने एक ले लिया किसका, स्कूल का सर्टिफिकेट ले लिया और यहाँ से प्रूफ परमानेंट एड्रेस यानी अपने एड्रेस के लिए हमने ले लिया आधार कार्ड। तो दो चीज़ें उसमें आप पैन कार्ड भी ले सकते हो जहाँ पे हमने मार्कशीट लिया है। तो यहाँ से हमने दोनों को सेलेक्ट कर लिया। एक डेट ऑफ बर्थ के लिए हमने क्या दिया है, सर्टिफिकेट दे दिया और यहाँ से एड्रेस के लिए हमने आधार कार्ड को दे दिया है। तो यहाँ से डिजी लॉकर द्वारा भी आप उसको कर सकते हो। यहाँ पर प्लेस में हम क्या रखेंगे, जौनपुर रख देंगे। और यहाँ से I agree पे क्लिक करके प्रीव्यू एप्लीकेशन फॉर्म आप चेक भी कर सकते हो। तो यहाँ से प्रीव्यू कर सकते हो, यहाँ से सेव कर दिए हैं सारी डिटेल्स को। नीचे आते हैं, यहाँ पे सबमिट फॉर्म पे आ जाएंगे। तो यहाँ से पहले हम एक स्लिप ले निकाल लिए वहाँ से प्रिंट प्रीव्यू करके और प्रिंट कर लेंगे। इस स्लिप को भी आप प्रिंट करके अपने पास रख लीजिए, इसमें सारी डिटेल्स रहेगी, सब कुछ रहेगा, तो आप इसको भी सेव कर लीजिए। तो इसको मैंने क्या किया, यहाँ से स्लिप को सेव कर लिया है। सेव करने के बाद अब नेक्स्ट आते हैं, आगे बढ़ते हैं। ओके कर लीजिए यहाँ से, फिर क्लोज़ करते हैं इस प्रिंट प्रीव्यू को। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जो हम प्रिंट प्रीव्यू एप्लीकेशन लिए थे, अब सबमिट फॉर्म पे क्लिक कर लेंगे। तो सबमिट फॉर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ जाएगा पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट। तो यहाँ से हम पे एंड शेड्यूल करेंगे और यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे इसको और नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे नेम वगैरह सब सारी चीज़ों को आपको शो करेगा। शो करने के बाद आप नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पे क्या करेगा, सबसे पहले आप लोकेशन को सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी आप लोकेशन लेना चाहते हो। तो मैंने क्या किया, एक जो भी आपके केस में जो भी लोकेशन आपको लगता नज़दीक है उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैंने अपने रिलेटेड इस डिस्ट्रिक्ट से वहीं का आप लोकेशन ले लिए हैं और यहाँ पे कैप्चा फिल करके आप नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे सब कुछ दिखा देगा, नेम क्या है, नॉर्मल कितनी फीसेज है। तो यहाँ से एक डेट जो अवेलेबल है वो ग्रीन से रहेगा और जो अवेलेबल नहीं है वो रेड से दिखाएगा और पे एंड अपॉइंटमेंट पे क्लिक कर लेंगे और ओके करेंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे एक हमारे सामने इस टाइप का पेज आएगा। पेज पे हम क्या करेंगे, यूपीआई से हम पेमेंट करना चाहते हैं, यूपीआई को सेलेक्ट कर लेंगे। अदरवाइज आप कोई भी मोड ले सकते हो जिससे आप पेमेंट करना चाहो। और यहाँ पे आता है क्यूआर कोड स्कैन करके हम पेमेंट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे एक क्यूआर कोड भी हमें मिल जाएगा। अब इसको हमने क्या किया, अपने फ़ोन से स्कैन किया। स्कैन करने के बाद इसको क्या कर देंगे, पंद्रह सौ का पेमेंट है तो पेमेंट को हम कर देते हैं। तो कर दिए तो इस टाइप का ये पेज रिडायरेक्ट हो जाएगा जैसे ही पेमेंट हो जाएगा। और यहाँ पे लिखा भी योर ट्रांजैक्शन इज़ सक्सेस, तो ओके कर लेंगे। और यहाँ पे देख सकते हो कि ये हमारा जो ट्रांजैक्शन आईडी है और यहाँ पे ट्रांजैक्शन स्टेटस सक्सेस हो चुका है और आप ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट हो जाएगा। इस टाइप से ये दिखाएगा भी, यहाँ पे लिखा भी है कि your appointment has been is book successfully. तो हमारा जो अपॉइंटमेंट था वो सक्सेसफुली बुक हो चुका है। तो यहाँ पे ये सारी डिटेल्स है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, रिसिप्ट को प्रिंट कर लेंगे। तो यहाँ से प्रिंट करने के बाद इस टाइप से दिखाएगा और नीचे आएंगे।
तो यहाँ पे सारे डिटेल्स है और यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट लिखा है, तो इस पर क्लिक करके हम एक रिसिप्ट ये प्रिंट कर लेंगे। तो इस टाइप से इसको हमें प्रिंट करना होगा जो हमें दिखा रहा है। यहाँ पे देखो सारी चीज़ें लिखी हुई है, तो इसमें कितने बजे जाना, कितना टाइम है, क्या अपॉइंटमेंट है, किस डेट को है, तो सारी चीज़ें इसमें रहेगा। तो यहाँ से हम प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट को क्लिक कर लेंगे और प्रिंट पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ से प्रिंट करने के बाद और इसको हम सेव कर लेंगे। तो आप सेव कर लेना। सेव करने के बाद यही रिसिप्ट आपको लेके भी जानी है और उसके बाद जो आपने डॉक्यूमेंट वहाँ पे दिया है उसको भी आपको लेके जाना है। तो यहाँ पे हम पहले इसको सेव कर लिए। सेव करने के बाद यहाँ पे आपको दिखाते हैं, ओके कर लिए। और ये फ़ाइल को हम दिखा देते हैं कि इसी टाइप से ये फ़ाइल आएगी। इसको आप प्रिंट करवा लीजिए। करने के बाद इसमें सारी डिटेल्स रहती है। एक आपको ये ले जाना होगा और इसके साथ हमने जो एक एड्रेस प्रूफ के लिए दिया था, एक डेट ऑफ बर्थ के लिए दिया था, जैसे आधार कार्ड दिया था और एक मार्कशीट दिया था। तो हम दो ही चीज़ें यानी तीन हमारे डॉक्यूमेंट हो जाएंगे। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लो। Thank you. जय हिंद, जय भारत।